हेलो एवरीवन, ये है Maruti Suzuki Jimny Zeta manual transmission nexa blue colour में। इस वेरिएंट का एक्स शोरूम प्राइस है 12.74 लाख। jimny का जो टॉप वेरिएंट है Alpha, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल दिया है, ऊपर लिंक आ रहा होगा। तो इस वीडियो में मैं इसको Alpha variant से कंपेयर करूंगा और बताऊंगा कि इस वेरिएंट में आपको क्या मिलेगा और क्या नहीं मिलेगा। शुरू करते हैं इसके कीज़ से। तो इस वेरिएंट में कीलेस एंट्री और पुश स्टार्ट स्टॉप मिसिंग है, तो ये वाली कीज़ मिलेंगी आपको इसमें। ये कर दिया मैंने इसको अनलॉक। फ्रंट को देखें तो आपको मिलेगा हेलोजन रिफ्लेक्टर हेडलाइट और halogen pilot light. Alpha variant में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट और एलईडी पायलट लाइट मिलता है। इंडिकेटर सेम है हेलोजन। हेडलैम्प वॉशर और फॉग लाइट नहीं मिलेगा आपको इस वेरिएंट में। बाकी पूरा फ्रंट सेम है, कोई चेंज नहीं मिलेगा। साइड में मैट ब्लैक ओआरवीएम मिलेगा। Alpha variant में ग्लॉसी ब्लैक आता है ओआरवीएम। 15 इंच के स्टील व्हील मिलेंगे इस वेरिएंट में। Alpha में एलॉयज आते हैं 15 इंचेस के। साइड से ऐसा कुछ दिखेगा आपको Zeta variant. डिफरेंस की बात करें तो व्हील्स अलग हैं, डोर हैंडल्स बॉडी कलर के नहीं है, डोर्स पे रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेगा। बाकी बॉडी क्लैडिंग, टर्न इंडिकेटर ये सब सेम है। रूफ पूरा सेम है, कोई चेंज नहीं मिलेगा इसमें। रियर राइट साइड पे एक रेडियो एंटीना है। रियर की बात करें तो यहाँ सेम वही हेलोजन टेल लाइट्स हैं। उसके नीचे है रियर पार्किंग सेंसर्स। बूट पे भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेगा। ऊपर है rear wash, stop light, rear defogger and wiper भी मिल जाएगा इस वेरिएंट में। ये एक अच्छी बात है कि jimny के बेस वेरिएंट में हमें ये डिफॉगर एंड पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं। मारुति की रिसेंट लॉन्च उसकी flagship car Invicto base variant में तो ये सब भी मिसिंग है। बूट चेक कर लेते हैं एक बार। एक एक्सेसरी सॉकेट है यहाँ पे, ऊपर है बूट लाइट और ये सीट के एंकर्स, दो सेटिंग मिलेंगे इसमें। इसमें भी स्प्लिट सीट मिलेगा। राइट साइड सेम है और बाकी पूरा चीज़ भी सेम ही है, कोई डिफरेंस नहीं है। वैसे काफ़ी कॉस्ट कटिंग किया गया है मारुति की तरफ से यहाँ पे इस वेरिएंट में। क्या आप इस वेरिएंट को लेंगे, बताइए कमेंट्स में। डिफॉगर वायर्स ओपन है, कवर नहीं किया गया है। अब टॉप मॉडल में ही नहीं आता तो बेस मॉडल से क्या ही उम्मीद रखें। प्रीमियम प्रोडक्ट के हिसाब से ये कुछ ज़्यादा ही कॉस्ट कटिंग हो गया है यहाँ पे। अब फ्रंट इंटीरियर को देख लेते हैं, Zeta variant में हमें क्या मिलता है और क्या नहीं मिलता है। फ्रंट डोर पैड सेम है, S R S airbag, Jimny में 6 एयरबैग स्टैंडर्ड है। ड्राइवर सीट या कोई भी सीट में आपको हाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा दोनों ही वेरिएंट्स में। इलेक्ट्रिक फोल्डिंग ओ आर वी एम्स भी नहीं मिलेंगे इस वेरिएंट में। And again push start stop missing है, हेडलैम्प वॉशर भी नहीं है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर सेम है, स्टीयरिंग लेदर रैप नहीं मिलेगा। स्टीयरिंग के लेफ्ट साइड में मीडिया कंट्रोल्स, राइट साइड खाली है क्योंकि क्रूज कंट्रोल मिसिंग है। इंफोटेनमेंट सिस्टम 7 इंचेस का मिलेगा, Alpha में 9 इंचेस का आता है और दोनों ही वेरिएंट में आपको 4 स्पीकर्स ही मिलेंगे। नीचे है एसी वेंट्स जिसमें से क्रोम हाईलाइट्स मिसिंग है और उसके नीचे मैनुअल एसी, फिर उसके नीचे कंट्रोल स्विचेस जो कि सेम है, 12 वोल्ट एक्सेसरी सॉकेट, एक यू एस बी ए पोर्ट है, ये मैनुअल ट्रांसमिशन है, ऑल ग्रिप कंट्रोल और ये सब चीज़ तो बाकी सेम ही है। ग्लव बॉक्स सेम है, पैसेंजर वाइजर भी सेम है, एक वैनिटी मिरर है without light, manual day night IRVM, cabin light same है, ड्राइवर वाइजर भी सेम है, एक वैनिटी मिरर विदाउट लाइट। अब रियर इंटीरियर को चेक कर लेते हैं। रियर डोर पैड्स भी सेम है। jimny ऑफिशियली फोर सीटर है तो पीछे आपको दो हेडरेस्ट मिलेंगे। पावर विंडो कंट्रोल सेम है, आर्मरेस्ट नहीं मिलता jimny में, सीट बैक पॉकेट है और बाकी सब तो सेम है यहाँ पे। सो ये था Maruti Suzuki Jimny Zeta variant. कैसा लगा ये बताइए मुझे कमेंट्स में। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें।